इंडियन रेलवे को सवारी गाड़ियाँ ढोने से फ़ायदा नहीं होता। मनमोहन सिंह जो थे, उन्होंने एक योजना बनाई एफ़ उसके बाद मनमोहन सिंह की सरकार चली गई। मोदी जी की सबसे बड़ी जो उपलब्धि है ना, एक्चुअल में अगर आप गौर से समझिएगा, ध्यान से इंडियन रेलवे को तो इंडियन रेलवे को सवारी गाड़ियाँ ढोने से फ़ायदा नहीं होता है, क्योंकि सवारी गाड़ियों में बहुत झमेला होता है, जबकि सामान ढोने वाली मालगाड़ियाँ जो होती हैं, गुड्स वैगन होती हैं, जिन्हें फ्रेट कहा जाता है, फ्रेट मतलब होता है मालगाड़ी, फ्रेट होते हैं, उनसे ज़्यादा फ़ायदा होता है। रीजन समझिए, मालगाड़ी में क्या चाहिए, सामान लोड कर दिए, काम खत्म। उसको ना प्लेटफॉर्म चाहिए, ना प्लेटफॉर्म पे सफ़ाई चाहिए, ना लाइट चाहिए, ना पंखा चाहिए, ना बिजली चाहिए, ना जनरेटर चाहिए, ना बैकअप चाहिए, ना सिक्योरिटी चाहिए, ना पानी, खाना, अनाउंसमेंट, ई ट्रेन, ई प्लेटफॉर्म पे कुछ भी नहीं चाहिए उसको। वो बस एक ट्रेन लगी, उसमें सामान लोड कर लो। वो भी लोड कौन कराता है, जिसका सामान है वो। तो इंडियन रेलवे को मालगाड़ियों से फ़ायदा होता है, सवारी गाड़ियों में तो बहुत घाटा होता है। उसमें पानी भरो, खाना दो, उसमें स्टाफ रखो, टिकट चेक करो, कोनो फर्जी घुस गया कि नहीं घुस गया, वेटिंग लिस्ट लगाओ, अनाउंसमेंट करो, ई ट्रेन चार नंबर पे पाँच नंबर पे खड़ी हुई है, कोनो उसमें जहर खोरानी कर देगा, छेड़खानी कर देगा, बाथरूम में जाके कोनो कोनो कुछ कुछ नाम उम लिख देता है सब, फलाना फलाना मैं प्रधानमंत्री, तो कुछ कुछ जाके नाश देता है सब पूरी तरह जाके, कोनो पंखा तोड़ दिया, लाइट फोड़ दिया, जंगला का शीशा तोड़ दिया, कोनो कोनो का मोबाइल लेके भाग गया। बड़ी झमेला है रेलवे में इसमें, जबकि मालगाड़ियों में कोई झमेला नहीं है। लेकिन हम लोग को सबसे ज़्यादा फ़ायदा किस में होता है, मालगाड़ियों से फ़ायदा होता है। लेकिन हम लोग ने मालगाड़ियों को कोई ध्यान नहीं दिया, दो दो दिन तक एक ही जगह खड़ा रहती हैं सर, देखिएगा ना बेचारे दो दो दिन तक एक दिन एक ही जगह खड़ा रहा। तो देखिए मनमोहन सिंह जो थे, उन्होंने एक योजना बनाई थी कि क्यों ना हम एक अलग से पटरी बिछा दें जिसपे केवल और केवल मालगाड़ियां चलेंगी। अच्छा देखिए एक और देखिए, मालगाड़ियों पे जो पटरी बनती है वो ज़्यादा खर्चीली होती है, क्योंकि उसका बहुत हैवी बनाना होता है, बहुत हैवी बनाना होता है मालगाड़ियों पे जो पटरी जाती है। दूसरा, उन मालगाड़ियों पे जो पटरी जा रही होती है उनमें लोड ज़्यादा होना चाहिए, ब्रिज ज़्यादा होना चाहिए, उनमें हर चीज़ सिस्टम अलग है। तो उन्होंने एक योजना बनाई थी कि क्यों ना हम यहाँ पे एक अलग से पटरियाँ बिछा दें मालगाड़ियों की ये वाले एरिया में। तो इसी रास्ते को हम लोग कहते हैं डेडिकेटेड, मतलब समर्पित है, फ्रेट मतलब सामान के लिए, कॉरिडोर मतलब रास्ता, dedicated freight corridor, DFC, DFC dedicated freight corridor. अब उसके बाद मनमोहन सिंह की सरकार चली गई, नरेंद्र मोदी आए, और मोदी जी की सबसे बड़ी जो अच्छी उपलब्धि है ना, सबसे बड़ी उपलब्धि मोदी जी की वो ये है कि वो इंफ्रास्ट्रक्चर पे बहुत ध्यान देते हैं, चाहे वो सड़क इंफ्रास्ट्रक्चर हो, चाहे वो रेलवे इंफ्रास्ट्रक्चर हो, एक्सप्रेसवे हो, एयरपोर्ट हो, डिजिटल इंडिया हो, केबल हो, वाईफाई हो या फिर 5G हो, ये डिजिटल हो या फिर धरातली इंफ्रास्ट्रक्चर है, उस पर नरेंद्र मोदी ने बहुत बेहतर काम किया है इंफ्रास्ट्रक्चर पे। नेशनल सिक्योरिटी के कुछ इश्यूज को इन्होंने बहुत अच्छे से निपटा दिया, जैसे 370 को हटा दिया और नक्सलियों को तो ऐसा भूले, ऐसा भूल गए जैसे लगता है नक्सली कोई समस्या ही नहीं है। मीडिया वालों को बस बोल दो भाई नक्सल समस्या दिखाना ही नहीं है, तो नक्सलियों पे कुछ नहीं किए, लेकिन 370 को कंप्लीट खत्म कर दिए। और डेवलपमेंट के लिए इंफ्रास्ट्रक्चर पे इनकी टॉप प्रायोरिटी है इंफ्रास्ट्रक्चर, ठीक है। तो देखिए ध्यान से, तो ये हो गया आपका डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर। इस डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर पे नरेंद्र मोदी ने बहुत पैसा खर्च कर दिया यहाँ पर। और ये डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर मुंबई के जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह से निकलेगा, मध्य महाराष्ट्र होगा, गुजरात होगा, मध्य प्रदेश, राजस्थान होते हुए कहाँ तक आएगा, ये मुंबई के पास आएगा, दादरी, या दिल्ली के पास एक जगह है दादरी, तो दादरी से स्टार्ट होगा और दानकुनी कहाँ तक जाएगा, जेएनपीटी तक। और एक लुधियाना से स्टार्ट होगा और ये जाएगा कहाँ तक, लुधियाना से स्टार्ट होके और यहाँ तक आएगा दानकुनी तक, यहाँ से। तो ये वाला हो गया पूर्वी, ये ये भी डीएफसी है और ये भी डीएफसी है, ये भी क्या है, डीएफसी है, ये भी डीएफसी है, लेकिन ये पूर्वी साइड में है, इसलिए इसका नाम है ईस्टर्न डीएफसी और इसका नाम है वेस्टर्न डीएफसी। ईस्टर्न डीएफसी और वेस्टर्न डीएफसी। इस रास्ते पर कोई भी सवारी गाड़ी नहीं जाएगी, सवारी गाड़ी के बगल में एक अलग रास्ता रहेगा, उसका नाम रहेगा डीएफसी। देखिए ध्यान से डीएफसी को, ये है आपकी डीएफसी। इस ट्रेन का रेलवे देखिए बहुत हैवी इसका रेलवे होता है, मजबूत होता है। इसका रेलवे स्टेशन देखिए ऐसे होता है, कोई रेलवे स्टेशन ऐसे होता है यहाँ पे, कोई सवारी वारी वाला व्यवस्था नहीं है यहाँ पे। सब लोग यहाँ सामान ले आके रखो, लोड करो, ले जाओ यहाँ पे। इसकी ट्रेनें जो होती हैं दुतल्ला होती हैं, देखिए एक तल्ला यहाँ पे कंटेनर रख दो, एक तल्ला यहाँ कंटेनर रख दो, अब ये कंटेनर रख दो, इसके ऊपर लोड कर दो। अब आपको करना क्या है, आपको जो सामान लोड करना है, सामान लोड करना है उसको इस कंटेनर में रखिए। अच्छा यहाँ आदमी को पार करने वाला ब्रिज नहीं है, क्रेन लगा हुआ है, देखिए इधर से उधर, ये क्रेन कंटेनर वाला को उठा के रख देगा इधर से उधर, समझ में आ गया कि नहीं, क्रेन लगा हुआ है। तो ये है डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर। देखिए ध्यान से, ये क्रेन जो है कैसे, ये ट्रक लगी है नीचे, यहाँ से क्रेन ने उठाया, अब इसके उसके ट्रक पे रख देगा, ट्रक लेके चला जाएगा। कहाँ जाना है भैया, चलो भैया जहाँ जाना है ले चलते हैं यहाँ पे। तो ये है आपका dedicated freight corridor, dedicated freight corridor, समझ में आ गया। इसका रेलवे स्टेशन भी अलग होता है, सब कुछ डिजाइन विजाइन अलग होता है। इस पे केवल और केवल मालगाड़ियाँ जाती हैं। अब इसको कोई स्पीड का झमेला नहीं है। अब आप अगर कोई सामान पहले दिल्ली से मुंबई भेजना चाहते थे तो तीन दिन लगते थे। दिल्ली से कोई सामान ट्रेन से, सपोज कीजिए कि संतरा मंगाना है दिल्ली से, ट्रेन से मंगाइएगा तीन दिन बाद पहुंचेगा, अभी सेम डे पहुंच जाएगा। सुबह में लोड कीजिए, अगले दिन ले लीजिए, बारह से तेरह घंटा में पहुंच जाएगा। सौ के स्पीड में चलती है मालगाड़ियां यहाँ से, आराम से मुंबई से पहुंचे निकलेगी, सौ के स्पीड में धड़धड़ा के दिल्ली पहुंच जाएगी। तो ये हो गया आपका डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर। इसे क्या कहेंगे? Dedicated freight corridor. अभी कितने हैं? दो।